Hello friends, welcome to Manu creations. आज की वीडियो में हम आपको स्लीव्स में डिजाइन का कटिंग और stitching करना सिखाएंगे। ओके, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
और ये
स्लीव्स का डिजाइन हम इस तरीके से बना रहे हैं। ये देखिए स्क्रीन पे जो डिजाइन दिख रहा है इसी डिजाइन को हम बनाएंगे। पर मेरे पास में देखिए ये कपड़ा भी कम है। ये स्लीव्स का जो बॉर्डर है ये एक साइड में ही था और इसमें बहुत कम दिया है और इसी इसमें ही हमको वो डिजाइन बनाना है। तो इसमें चल, देखते हैं किस तरीके से बनता है। इसमें साइड से हमको कुछ कपड़ा जोड़ना पड़ेगा। जो मेरे पास में देखिए ये छोटा छोटा टुकड़ा बचा हुआ है, इसको ही साइड में ज्वाइंट करेंगे। पहले इसको अच्छा से इसको रख लेते हैं। ये देखिए इसको हम कट करके रखे हैं। ये पूरा थर्टीन इंच का है। हमको स्लीव्स का रेडी चाहिए टेन इंच में। तो इसमें सबसे पहले देखिए निशान लगाएंगे इलेवन इंच पे, टेन इंच रहेगा। यहाँ पे हम निशान लगाते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक टेन इंच है और एक इंच एक्स्ट्रा लिए हैं मार्जिन के लिए। तो टोटल यहाँ से यहाँ तक इलेवन इंच ले लिए हैं। ऊपर में जितना कपड़ा बच रहा है ये पूरा टोटल रख लेंगे ये डिजाइन के लिए। और यहाँ पे थर्टी फोर इंच का स्लीव्स बना रहे हैं। तो इसमें आर्मोल हम जितना रखेंगे उससे वन इंच प्लस करना है। तो आर्मोल है साढ़े पाँच इंच और उसमें वन इंच प्लस करेंगे तो साढ़े छः इंच हो जाएगा। और इसमें मार्जिन ऐड करना है तो एक इंच, मेरे पास वैसे कपड़ा कम है मेन फैब्रिक में, इसलिए हम एक इंच ले रहे हैं। अगर आपके पास कपड़ा है तो आप मार्जिन के लिए थोड़ा ज़्यादा ही कपड़ा छोड़ें। यहाँ पे हम एक इंच ले रहे हैं ये मार्जिन के लिए, और ये बाकी जो जितना बचा हुआ कपड़ा है ये डिजाइन में जाएगा। तो ये टोटल पूरा नाइन इंच का यहाँ से यहाँ तक है। तो अब इसको हम पहले सीधा कर लेंगे। अब स्लीव्स का जैसे कटिंग करते हैं, यहाँ से यहाँ पर देखिए बंद साइड है और खुला साइड है। खुला साइड के तरफ यहाँ से डाउन करेंगे साढ़े तीन इंच पे और नीचे मोहरी लेंगे, दस इंच मोहरी है तो इसमें फाइव इंच रखेंगे और यहाँ पर एक इंच हम रख लेते हैं, एक इंच और उससे थोड़ा सा बढ़ा के ही रखते हैं। यहाँ पर सिक्स इंच और दो पॉइंट मार्जिन के लिए रखे हैं। अब इसको इसमें मिला लेंगे इस तरह। अब यहाँ पे राउंड देंगे, इसको यहाँ से इसमें मिलाना है।
ऐसे मिलाएंगे और अब इस निशान पे ही कट करेंगे। और यहाँ पर देखिए सेंटर है, तो यहाँ सेंटर पे कट लगा लेंगे ताकि ये निशान पता रहे। थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ सा कट हो गया, तो यहाँ पर देखिए ये बाकी सब निशान तो ठीक है। यहाँ पर हम दो प्लेट डालेंगे, तो प्लेट के लिए हम एक्स्ट्रा कपड़ा रखे ही नहीं है, तो इसको हम जो कट किए हैं इसको फिर से यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे। इस तरह से रखेंगे चढ़ा करके। और देखिए यहाँ पे, यहाँ पे फाइव इंच तो फिटिंग्स वाला है, एक इंच मार्जिन के लिए रहेगा और डेढ़ इंच हम प्लेट लगाएंगे तो ये डेढ़ इंच और ले लेते हैं और इसको यहाँ पे मिलाना है, यहाँ पे, और ये वाला कट करेंगे और इसको इसमें ज्वाइंट कर देंगे। ये देखिए अब इस कपड़ा को यहाँ पर देखिए साइड में थोड़ा सा अलग बॉर्डर दिख रहा है, तो यहाँ पर देखिए ये दोनों हैं, इसको मिला के रखेंगे, इस तरह से मिला के रखेंगे और इसको फिर से एक बार मोड़ लेंगे। अब इसको इसके ऊपर रखेंगे इस तरह से। देखिए इसके ऊपर ये अस्तर वाला पार्ट रख लिए हैं। अब इसी निशान पे कट कर लेंगे और इसमें भी जो कपड़ा ये देखिए सामने साइड में कम है तो इसमें भी हमको जोड़ना पड़ेगा। तो इससे हम जो छोटा छोटा कपड़ा बचा हुआ है इससे हम यहाँ पे जॉइंट लगाएंगे। फ्रंट पार्ट में जो हर स्लीव्स में बताते हैं कि इसमें गहराई देना है, तो इस स्लीव्स में गहराई नहीं देना है, वो इसी तरह से रहेगा। अब इसको कट कर लेते हैं। अब इसको हटा लेंगे और यहाँ पे इसको कट कर लेंगे। देखिए यहाँ पे ये सेंटर में आएगा। अगर इसको इधर से ऐसे बराबर करते हैं तो ये वाला पीछे किसी एक साइड में दिखाई देता, तो ये सेंटर में ही रहेगा और जो भी सिलाई वाला जो पार्ट है वो साइड में दिखेगा और वैसे भी साइड में वो फिटिंग्स में दब जाएगा तो पता नहीं चलेगा। तो सभी को हम पहले ज्वाइंट कर लेते हैं। देखिए इस तरीके से ज्वाइंट कर लिए हैं और ये मेन फैब्रिक में भी देखिए इस तरह से ज्वाइंट किए हैं, थोड़ा सा इधर कपड़ा प्लेन वाला दिख रहा है, ये देखिए।
इस तरह से ज्वाइंट कर लिए हैं। अब इसको सबसे पहले क्या करेंगे कि दोनों मेन फैब्रिक और अस्तर को रख के इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए इसमें उल्टा इधर है, इधर सीधा है, और इसका सीधा इधर है और उल्टा इधर है। तो इसको ऐसे सिलाई करेंगे, ये इसको ऐसे रख देंगे उल्टा और इसको ऐसे सीधा रख देंगे। तो देखिए तो जो उल्टा साइड है वो अंदर में दोनों का आ जाएगा। और अब इसके तरफ में, इसका चारों तरफ में पहले सिलाई करके कच्चा सिलाई लगा लेते हैं। ये देखिए इस तरह से स्टिच कर लिए हैं और साइड से देखिए जोड़ा हुआ है, उतना भी पता नहीं चल रहा है। अब इसका सेंटर में निशान लगाएंगे, इसको ऐसे रखेंगे और यहाँ पे निशान लगाएंगे। अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा कपड़ा उठाएंगे और यहाँ पे इसका सेंटर के पास यहाँ पे ही ऐसे ला करके सिलाई करेंगे। इस तरह से प्लेट बनाएंगे और पूरा यहाँ तक, यहाँ तक सिलाई करना है। और फिर दूसरे साइड से भी इसी तरीके से उठा करके ऐसे कपड़ा को लाना है और इसी के जस्ट ऊपर, ज्यादा ऊपर इसके ऊपर नहीं करना है, बस जस्ट इसके ऊपर इस तरह से रख के और फिर इसके ऊपर यहाँ तक ही सिलाई करना है, जितना दूर बॉर्डर है वहीं तक सिलाई करना है। यहाँ पर देखिए ग्रीन धागा से यहाँ किनारे से सिलाई किए हैं। अभी हम धागा चेंज कर लिए हैं क्योंकि यहाँ पर देखिए ऐसे सिलाई करेंगे, इसके ऊपर जहाँ पे सिलाई है जस्ट इसके ऊपर ही ऐसे रख के और इसको भी किनारे से सिलाई करना है, तो यहाँ पे ऊपर में दिखाई देगा, इसलिए हम कल, धागा का कलर चेंज कर लिए हैं। अब इसको इस तरह से ऐसे बराबर में रख के और फिर इसको यहाँ तक सिलाई करेंगे। ये देखिए यहाँ पे स्टिच कर लिए हैं। अब देखिए यहाँ पर कट लगा हुआ है यहाँ सेंटर में। अब यहाँ पे छोटा-छोटा प्लेट बनाएंगे, एक इस तरफ से बनाएंगे और फिर दूसरा साइड में इस तरफ से, दोनों का मुंह इस इधर होना चाहिए, तो इस तरीके से बनाना है। तो छोटा-छोटा दो इस तरह से डिजाइन बन गया। अब नीचे इसको पट्टी लगा लेंगे। डेढ़ इंच चौड़ा पट्टी है, यहाँ पे पट्टी लगाएंगे। देखिए इस तरह से कोमड़ी स्लिव्स डिजाइन बन गया है। और यहाँ पे जो जॉइंट लगाए थे वो भी उतना भी खराब नहीं लग रहा है। और यहाँ पर देखिए तुरपाई कर लिए हैं। और यहाँ पर आप जैसे स्लीव्स का कटिंग करते हैं सेम उसी तरीके से मार्जिन ले करके कटिंग करें। बस उसमें से और जो मार्जिन लेकर के करेंगे उससे दो इंच और भी एक्स्ट्रा साइड से इसको रखें और ऊपर से दो इंच एक्स्ट्रा लें। उसके बाद ये डिजाइन बहुत अच्छे से बन जाएगा। आप भी इसको ट्राई करें। वीडियो अगर हेल्पफुल है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बगल में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल सके। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.